नमस्कार दोस्तों, Electrical Question Adda में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस इंटरेस्टिंग सी वीडियो में हम देखने वाले हैं पावर ग्रिड के आगे के क्वेश्चन। 20 क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर चुके हैं और ये दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि अभी आपने सुना होगा कि मध्य प्रदेश इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के लिए यहाँ के लिए भी वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा निकल चुकी हैं, मतलब निकलने वाली हैं, अप्रूव हो चुकी हैं ऊर्जा सचिव के द्वारा। तो एक दो महीने में आप उसको मान सकते हैं कि हो सकता है वो वैकेंसी आ जाए, तो उसके लिए भी आप प्रिपरेशन अपना स्टार्ट रख सकते हैं। और इसके बहुत सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैंने यहाँ पर डिस्कस किए हुए हैं पहले भी, उन वीडियो को आप देख सकते हैं। इस क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं हम और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है tangent galvanometer and Rayleigh current balance are example of secondary instrument, absolute instrument, power instrument और इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंडस्ट्री। तो सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि हमारे जो इक्विपमेंट होते हैं मेजरिंग वाले, वो दो टाइप्स के होते हैं। पहला होता है हमारा एब्सोल्यूट और दूसरा जो होता है वो होता है सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट। सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं दोस्तों, इसमें भी अलग-अलग टाइप के होते हैं। एक तो होता है इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट, इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट, दूसरा होता है हमारा इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट और तीसरा जो होता है हमारा वो है रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट। इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट के अंदर आते हैं आपका अमीटर हो गया, वोल्ट मीटर हो गया, वाट मीटर हो गया। इंटीग्रेटिंग के अंदर आते हैं एनर्जी मीटर और हमारे जितने भी एम्पियर आवर मीटर होते हैं, इसको मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, बहुत सारे एग्जाम में ये पूछे जाते हैं। और रिकॉर्डिंग टाइप के जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं इसमें होता है ईसीजी और आपका गैल्वेनोमीटर रिकॉर्डर जो होता है वो भी आपका रिकॉर्डिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट होता है। दूसरे तरफ जब हम आते हैं एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट की ओर, तो एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं हमारे, इसमें आता है आपका ये टेंजेंट गैल्वेनोमीटर। टेंजेंट गैल्वेनोमीटर जो हमारा है वो आपका सेकंड एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट है और इसके आप देखेंगे जब इसको तो ये हमारा करंट मेजरिंग पर्पस के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे कि मान लीजिए कोई कॉयल है ये और इसमें आपने यहाँ पर आपने सप्लाई दे दी, इसके कारण एक मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर जनरेट होती है। एक और मैग्नेटिक फील्ड इस इंस्ट्रूमेंट में ली जाती है, वो होती है आपकी अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड। एक इसमें मैग्नेटिक निडल होती है और ये मैग्नेटिक निडल इस इसमें जितना भी करंट फ्लो होगा उसके अकॉर्डिंग ये आपकी मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगी भी, और ये चेंज होने के कारण ये आपकी निडल यहाँ पर कहीं ना कहीं मूव होती है। तो ये जो यहाँ से एंगल जो बनता है थीटा, ये टेन थीटा पर ये इसकी वैल्यू डिपेंडेंट होती है, इसलिए हम इसे टेंजेंट गैल्वेनोमीटर बोलते हैं और ये हमारे करंट मेजरमेंट के लिए इस्तेमाल होती है। तो ये हमारा एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट हो जाता है। तो इसका सही आंसर होगा एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट। वहीं यदि हम इंडिकेटिंग और इंटीग्रेटिंग के लिए बात करेंगे तो आपके ये सारे जितने भी एग्जाम्पल हम लोगों ने अभी डिस्कस किए हैं, ये सब एग्जाम्पल इसके आपके सेकेंडरी टाइप के इंस्ट्रूमेंट के लिए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यदि हम बात करें, calculation of capacitance between line conductor and between conductor neutral to earth is not based on, यानी हमारा जो दो कोई लाइन है उनके बीच में कुछ कैपेसिटेंस रहता है, उस कैपेसिटेंस का जब आप कैलकुलेशन करते हैं, मान लीजिए कोई डी डिस्टेंस पर है ये और इनकी जो रेडियस है वो यहाँ पर आर है, तो यहाँ पर आप जब कैपेसिटेंस का कैलकुलेशन करते हैं तो उस दौरान आपको जो इक्वेशन दिखाई पड़ती है वो C equal to pi epsilon L N D by R farad per metre में ये आपका फॉर्मूला आपको पता ही होगा। यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारी चीज़ें इनकी क्वांटिटीज़ को, तो यहाँ देखेंगे magnetic flux line and partial potential line, एक ये आपको क्वांटिटी दी हुई है, और दूसरा ऑप्शन दिया है इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ पर क्या डिपेंडेंट होगा, total charge with the potential difference पर डिपेंडेंट होगा, या डिफरेंस या the potential difference between conductor. तो ये दोस्तों पोटेंशियल डिफरेंस की भी जब इसमें हम इक्वेशन लिखते हैं तो वो होती है one divided by pi epsilon Q A L N D by R. यहाँ आप देखेंगे डी जो है हमारे यहाँ पर डिस्टेंस है, आर यहाँ पर जो रेडियस है इन दोनों कंडक्टर के बीच में। तो यहाँ जब आप सब पॉइंट को देखेंगे तो यहाँ पर आपका ये मैग्नेटिक फ्लक्स लाइन और पार्शियल पोटेंशियल लाइन पर डिपेंडेंट नहीं होता है, जबकि हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड पर ये डिपेंडेंट है, चार्ज पर भी डिपेंडेंट है जैसा आप इक्वेशन में देख रहे होंगे, और पोटेंशियल डिफरेंस पर तो ये डिपेंडेंट होता ही है। तो यहाँ से जो आपका ऑप्शन निकल कर आया the magnetic flux line and partial potential line पर ये डिपेंड नहीं होता है इसका कैलकुलेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन कर uh, रुक करें यदि हम, तो रिलक्टेंस के बारे में आपसे पूछा गया है। Reluctance of a magnetic circuit is given as. तो रिलक्टेंस होता क्या है दोस्तों, जैसे कि आपने ये कोई कॉइल आप लेके चल रहे हैं यहाँ पर, ये कोई कोर है आपकी, मान लीजिए मैग्नेटिक कोर है, इसमें से आपने कोई सप्लाई दी है यहाँ से इस वायर के थ्रू, तो ये आप देखेंगे आपकी मैग्नेटिक लाइंस यहाँ पर इस तरीके से हो जाती हैं, यानी आपकी ये मैग्नेटिक लाइंस आप देख रहे होंगे इस टाइप से आपको दिखाई पड़ेंगे होंगे। यहाँ पर ये जो गैप है, ये जो यहाँ पर एयर गैप है, इसके अंदर इस मैग्नेटिक लाइंस को एक रिलक्टेंस मिलता है, तो उसको उसकी वजह से आपका जैसे कि आप ट्रांसफार्मर को देखेंगे तो उसकी जो कोर होती है वो हाईली परमिएबल मटेरियल की बनी होती है और इसका रिलक्टेंस काफ़ी ज़्यादा कम होता है, यानी मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक लाइंस जो हैं वो इजीली इसमें मूव हो सकती हैं, है ना। तो इसकी कैलकुलेशन के लिए आपका जो एस यहाँ पर हम जिसको रिलक्टेंस बोलते हैं, L divided by mu A, L यहाँ पर मैग्नेटिक पाथ की लेंथ होती है, इसको हम लेंथ भी बोल सकते हैं, और म्यू आपका सॉरी ए यहाँ पर एरिया होगा। तो ये आपका एक रिलक्टेंस का फॉर्मूला यहाँ पर आप देख रहे होंगे, ये आपका नॉर्मली हम इस्तेमाल करते हैं और कई बार एग्जामों में ये पूछा भी गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर यदि हम जाएं, in a synchronous motor the value of coupling angle depend on. हमारे सिंक्रोनस मोटर में आपने देखा होगा कि हमारी कांस्टेंट स्पीड मोटर होती है। कांस्टेंट स्पीड के होने के कारण जैसा कि आप देखते होंगे कि डीसी मशीन और आपकी इंडक्शन मशीन, इन दोनों मशीन में क्या होता है कि जैसे ही आपका शाफ्ट पर आपका ये कोई मोटर है आपकी, यहाँ आपका शाफ्ट लगा हुआ है, जैसे ही आपका इस पर मैकेनिकल लोड यदि बढ़ जाता है, मैकेनिकल लोड यदि बढ़ता है तो उसकी वजह से इसकी स्पीड जो है वो कम हो जाती है। स्पीड कम हो जाने के कारण डीसी के डीसी मोटर के केस में आप देखेंगे कि आपका करंट यहाँ पर ज़्यादा बोलेगी वो आपकी मोटर, चाहे इंडक्शन मोटर हो चाहे डीसी मोटर हो। लेकिन जब आप यही केस आपकी सिंक्रोनस मोटर में देखते हैं तो सिंक्रोनस मोटर में दोस्तों क्या होता है कि जैसे ही आपने इसकी मोटर पर आपने यदि लोड बढ़ाया तो उस केस में चूंकि ये कांस्टेंट स्पीड मोटर है तो आपका जो स्टेटर के पोल हैं, मान लीजिए आपके स्टेटर के पोल इस, इस तरीके से मूव हो रहे हैं और आपके रोटर पर जो पोल यहाँ पर जनरेट होंगे वो कुछ ना कुछ इससे लैग करेंगे। अब ये लैग करेंगे, ये कितना एंगल होगा, यही आपका यहाँ पर आ, लोड एंगल होता है या कपलिंग एंगल वो जिसे हम बोलते हैं। तो आपके जो स्टेटर पर पोल हैं, ये वाले जो पोल हैं यहाँ पर, वो इन पोल पर और आपकी जो स्टेटर पर पोल हैं, इन दोनों के बीच में कुछ लैग हो जाता है जब हम उस पर मैकेनिकल लोड बढ़ाते हैं। यदि मान लीजिए लोड और बढ़ा दिया तो आपका जो एंगल है वो हो सकता है और बढ़ जाएगा। तो ये एक तरीके से हम बोलेंगे कि स्पीड तो आपकी कांस्टेंट बनी होती है पर उसमें थोड़ा सा लैग हो जाता है आपके रोटर के पोल पर स्टेटर के पोल के रिस्पेक्ट में। तो ये यहाँ पर डिपेंडेंट होता है हमारा लोड पर। आपके ऑप्शन में यही पूछा था कि आपका कपलिंग एंगल किस पर डिपेंडेंट होता है, तो इसका सही आंसर क्या होगा अपना, load, the amount of load made by the motor.
नेक्स्ट क्वेश्चन पर आप देखें, एक डायग्राम दिखाई पड़ रहा होगा आपको, एक टावर है और आपसे पूछा है कि what does the given figure represent, ये आपका जो फिगर है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। तो आपकी एक ट्रांसमिशन लाइन का एक तरीके से नेटवर्क दिया हुआ है, आपसे पूछा है कि ये सिंगल नेटवर्क है, डबल नेटवर्क है या किस टाइप का ये नेटवर्क आपको दिखाई पड़ रहा है। तो दोस्तों जब आप डबल नेटवर्क देखते होंगे तो यहाँ पर जब आप कभी किसी रोड के किनारे से निकलते होंगे, बहुत बार आपने टावर देखे होंगे और यहाँ पर आप देखेंगे इस टाइप का कुछ कंस्ट्रक्शन आपको इसमें दिखाई पड़ता है। ये जो आपका सर्किट होता है इस टाइप के, ये डबल सर्किट होते हैं। यहाँ पर ये दो ग्राउंड वायर होते हैं आपकी लाइटनिंग से प्रोटेक्ट करने के लिए। यहाँ आप इस सर्किट को देखेंगे तो यहाँ ये A B C, A B C, यानी ये डबल आपका सर्किट हो गया। लेकिन यहाँ पर देखेंगे तो ए बी सी और जो दो ऊपर आपको दिखाई पड़ रहे हैं यहाँ से आपका ग्राउंड वायर जाता है लाइटनिंग से बचाने के लिए। नॉर्मली अपन लोग 33 केवी के ऊपर ही इन ग्राउंड वायर का इस्तेमाल करते हैं। रेलवे में आपने देखा होगा 25 के भी इस्तेमाल करते हैं, वहाँ पर हम इसका वायर का उपयोग नहीं करते हैं। जब आप कभी रेलवे से सफ़र करते हैं उस दौरान भी देखें तो उनके टावरों के ऊपर इस तरीके का ग्राउंड वायर आपको दिखाई नहीं पड़ेगा। ये हमारा हायर जो वोल्टेज वाली लाइन रहती है उनमें ज़रूर दिखाई पड़ता है। तो आपका ये जो सर्किट है ये हमारा single circuit two ground wire tower है। ये जैसा आप इस सर्किट में देख रहे होंगे, यहाँ पर ये आपका जो डायग्राम है ये आपका डबल सर्किट के लिए है और टू ग्राउंड वायर के साथ। दोस्तों टाइम के साथ साथ आपके क्वेश्चनों का पैटर्न भी थोड़ा चेंज होते जा रहा है। अभी आपको आर के राजपूत, जे बी गुप्ता इन बुक के साथ साथ आपके कंसेप्ट भी क्लियर होना चाहिए, तभी आपको एग्जाम में काफ़ी जल्दी सफलता मिलेगी। और जैसा कि आप देख रहे होंगे अब तो बहुत सारे एग्जामों में आपका वैकेंसी बहुत कम होते जा रहा है। जैसे कि पहले आई ई एस होता था, अब I R M S का जो अभी रिसेंटली आज ही नोटिफिकेशन जैसे निकला हुआ है तो उन्होंने यू पी एस सी के थ्रू ही इसको कंबाइन कर दिया है। अब क्या होगा कि जैसे आपके यहाँ पर आठ कैडर हुआ करते थे, पाँच इंजीनियरिंग के, तीन इसमें यूपीएससी से लोग आते थे और तब जाके आपकी जितनी भी पोस्ट होती थी, जैसे कि डीई हो गया, एडीएमई हो गया रेलवे के अंदर, उन सभी पोस्टों को इसमें भरा जाता था। लेकिन अब क्या हो गया है दोस्तों कि अब ये हमारा एक मैनेजमेंट सर्विस के तौर पर इसको देखा जा रहा है। Everything is going to be privatise. तो उससे समस्या यही खड़ी होने वाली है कि आगामी समय में आप गवर्नमेंट जॉब के लिए आप कम ही सोचें। यदि अभी जो आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है उसी में आप सिलेक्ट होने की कोशिश करें तो ज़्यादा सही होगा। और इसलिए मैं यही बोलूँगा कि आप अपनी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी रखें और कंटिन्यू आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते जाइए और जितने भी हो सके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी तैयार करते जाइए। तो ये अब जब यूपीएससी के थ्रू कर दिया है तो इसमें सभी बीए, बीएससी और भी जितने बीसीए कोई भी ग्रेजुएशन किया हुआ रहेगा वो सभी इसमें अप्लाई करेंगे। तो कंपटीशन आपका काफ़ी ज़्यादा हाई होने वाला है, वैकेंसी भी काफ़ी ज़्यादा कम कर दी है। तो धीरे धीरे आपका जैसे जेई और एसएससी के लिए भी अभी रेलवे में कुछ वैकेंसी हर एक जोन से यहाँ पर गई हुई है और फाइनल अप्रूवल मिलने के बाद हो सकता है कि जेई और एसएससी की वैकेंसी हो सकता है 2023 में यहाँ पर आपके सामने निकल कर आएँ। तो इसके लिए भी आप लोग प्रिपरेशन कर सकते हैं। और मैं टेक्निकल के साथ साथ जो भी आप एग्ज़ाम देते हैं जैसे कि करंट अफेयर, जी के, इन सबको भी आपको पैरेलली तैयार करते जाना है। ये आपके एग्ज़ाम में काफ़ी ज़्यादा यहाँ से ही सिलेक्शन रुकता है और बनता है। नॉन टेक पोर्शन ज़्यादातर हम लोग टेक्निकल की जब तैयारी करते रहते हैं तो वो चीज़ें हम सब छोड़ देते हैं या उनको उतना अच्छे से कवर नहीं कर पाते हैं। बाद में आप देखेंगे कि जिनका नॉन टेक स्ट्रांग होता है वो लोग इसमें जल्दी सफलता हासिल कर लेते हैं। तो इसलिए दोनों चीज़ों को तैयार करते जाइए। आजकल हर एक एग्ज़ाम में आपको नॉन टेक पोर्शन भी देखने को मिलता ही है, तो इसलिए उसको भी उतना ही इम्पोर्टेंस दीजिए जितना आप टेक्निकल को दे रहे हैं। अपने क्वेश्चन पर यदि हम लौटें तो हमसे पूछा है कि कौन सी कन्वीनियंट कन्वीनियंट मेथड है नॉन साइनोसॉइडल वेव के लिए। तो आप देखेंगे यहाँ ऑप्शन दिए हुए हैं method of integration, infinite method and strip methods and mid ordinate method. तो एक मान लीजिए कोई आप वेवफॉर्म लेके चल रहे हैं, सबसे एक्यूरेट जो हम बोलते हैं, कई बार आपने कैलकुलेशन में इसको इस्तेमाल किया होगा होगा जैसे कि एक हाफ साइनोसॉइडल कोई वेवफॉर्म यहाँ पर दी हुई है, इसको आप वोल्टेज ले लीजिए यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर वोल्टेज ले लीजिए, यहाँ पर आप टाइम ले लिया। यहाँ पर जब इस वेवफॉर्म को आप अलग अलग पार्ट में तोड़ेंगे तो अलग अलग ड्यूरेशन पर मान लीजिए ये we one हो गया, we to हो गया, we three हो गया, ये ऐसा ऐसा जाके यहाँ पर आपका मान लीजिए we six हो गया। यहाँ पर जो इसकी जब हम आर एम एस वैल्यू लेते हैं, भी आर एम एस जब आप लोगे, मान लीजिए ये सिक्स पार्ट तक ही है यहाँ पर, तो V one square, V two square plus dash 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 आपका we six का स्क्वायर डिवाइडेड बाय टोटल आपने मान लीजिए इसके छह पार्ट यहाँ पर इक्वल पार्ट में डिवाइड किया था, तो सिक्स से डिवाइड कर दिया तो आपका ये आर एम एस वैल्यू हो गया यहाँ पर। वहीं यदि हम वी एवरेज की यहाँ पर बात कर रहे हैं तो V one, V two, V three ऐसा dash dash V six divided by six, तो ये आपका यहाँ पर एवरेज वैल्यू इसकी हो जाती है। तो सबसे ज़्यादा जो एक्यूरेट वैल्यू है इसी मेथड से निकल कर आती है, जिसको हम बोलते हैं मिड ऑर्डिनेट मेथड।
मिड ऑर्डिनेट मेथड में सबसे ज़्यादा एक्यूरेट वैल्यू किसी भी वेवफॉर्म की हम निकाल सकते हैं, इसलिए इसे हमारा जो आंसर होगा वो होगा मिड ऑर्डिनेट मेथड। और भी इसमें बहुत सारी मेथड दी हुई हैं। मेथड ऑफ इंटीग्रेशन जैसे दिया हुआ है, ये मैथमेटिकल इक्वेशन का इंटीग्रेशन लेने के लिए इस्तेमाल होती है। इन्फानाइट मेथड जो होती है वो डिफरेंशियल इक्वेशन जो होती है उनके सॉल्यूशन में इस्तेमाल होती है। एंड स्ट्रिप मेथड होती है, तो ये जब हमें वन डायमेंशनल इंटीग्रल का जब सॉल्यूशन करना होता है उस समय हम एन स्ट्रिप मेथड का इस्तेमाल करते हैं। तो मिड ऑर्डिनेट अपने को इतना ही याद रखना है, वैसे तो यही आपके ज़्यादातर एग्जाम में पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम जाएं, which of the following reason are the E H V line not preferred. E H V line में ऐसे कौन से रीजन हैं जिसकी वजह से हम इस्तेमाल नहीं करते हैं? तो दोस्तों हम देखते होंगे कि हमारा ट्रांसमिशन लाइन में हम एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज, अब तो हमारा इंडिया में 765 तक हम इस्तेमाल कर रहे हैं मैक्सिमम वोल्टेज। आप पावर ग्रिड का जो सब स्टेशन है ये कई जगह हमारा इस इस इतने वोल्टेज पर भी ट्रांसमिशन किया जा रहा है पावर का। तो हमारे इसके एडवांटेज क्या हैं और डिसएडवांटेज क्या हैं? सबसे पहले आप देखेंगे कि जैसे ही आप वोल्टेज बढ़ाते हैं आपका कंडक्टिंग मटेरियल की क्वांटिटी वहाँ पर कम हो जाती है, यानी आपका मटेरियल का जो कॉस्ट है, मटेरियल का कॉस्ट वहाँ पर ड्रास्टिकली डिक्रीज होता है, करंट भी इससे कम हो जाता है, I R I square R loss जो होते हैं वो भी कम हो जाते हैं। तो इसमें आपको आपसे पूछा है कि ई एच बी लाइन को हम प्रेफर्ड क्यों नहीं करते हैं, तो आपसे एक तरीके से डिसएडवांटेजेस के बारे में इससे पूछा गया है। तो क्वेश्चन इसके ऑप्शन पढ़ लेते हैं। There is an increase in surge impedance load as it directly proportional to the transmission voltage. जैसे कि यदि वोल्टेज आपने बढ़ाया तो आपका सर्ज इम्पीडेंस लोडिंग वहाँ पर बढ़ जाती है। तो ये तो एक तरीके से डिसएडवांटेजेस है हमारे ई एच बी लाइन का। और भी इसके डिसएडवांटेजेस हम बोल सकते हैं कि हमारा जो स्विच गियर होता है या ट्रांसफार्मर होते हैं वो हायर रेटिंग के इस्तेमाल होते हैं, और जब हम E H V extra high voltage वहाँ पर इस्तेमाल करते हैं तो इनका कॉस्ट ज़्यादा बढ़ जाता है। ये भी एक डिसएडवांटेज इसका मान सकते हैं। बाकी इसके अधिकांश आपको देखेंगे इनका कुछ ना कुछ आपको लाभ ही मिलेगा यदि आप एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज इस्तेमाल करते हैं। तो नेक्स्ट ऑप्शन पर हम जाएं, there is a improved performance of transmission line efficiency regulation increase in increase in transmission voltage. जैसे ही आप ट्रांसमिशन वोल्टेज बढ़ाते हैं तो आपकी इफिशियंसी और जो वोल्टेज रेगुलेशन है वो अच्छा होते जाता है। दूसरा आपका तीसरा जो ऑप्शन है, इंस्टॉलेशन कॉस्ट जो है पर किलोमीटर का वो भी कम हो जाता है, क्योंकि दोस्तों आप देख रहे होंगे कि आपका जो मटेरियल है वो काफ़ी कम लगने वाला है। और नेक्स्ट उस, उस पर हम ऑप्शन पर जाएं, with an increase in repeating operating voltage the number of circuit and the equipment of land are reduce considerably. तो बहुत सारे इसके एडवांटेजेस हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन में भी इसी के बारे में ही पूछा गया है, which of the following statement about the EHV line is incorrect. तो EHV line के बारे में ऐसा कौन सा पॉइंट है जो यहाँ पर गलत दिया हुआ है? तो वोल्टेज कैन बी स्टेप्ड और step down to the required level using transformer, तो ये तो दोस्तों सही है। दूसरा ऑप्शन है the surface voltage gradient on the conductor becomes lower as the voltage increase. Voltage increase हो जाने के कारण आपका जो सरफेस का जो वोल्टेज ग्रेडियंट है वो भी इसमें बढ़ जाता है, लेकिन यहाँ पर आपसे बोला है कि वो कम हो जाएगा, तो ये ऑप्शन यहाँ पर गलत है। नेक्स्ट ऑप्शन पर जाएँ, current density increase as voltage increase with the charge carrying current. जैसे ही आप देखेंगे कि आपका वोल्टेज आपने बढ़ाया तो आपका एरिया काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है, तो यहाँ पर जो करंट डेंसिटी है वो इंक्रीज हो जाती है, तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट ऑप्शन पर जाएँ, the line can be easily tapped और extended as the power need to be converted. तो जितनी भी हमें पावर की रिक्वायरमेंट होगी उसके हिसाब से हम लाइन को बढ़ा सकते हैं या उसमें टैपिंग दे सकते हैं और ज़्यादा। तो ये आपके कुछ ऑप्शन थे जो हमारे EHV से रिलेटेड हैं। इसके डिसएडवांटेज बस सर्ज लोडिंग वाला हो गया, और दूसरा जो होता है स्विच गियर जो इक्विपमेंट होंगे, ट्रांसफार्मर और भी इनका सबका कॉस्ट आपका बढ़ जाएगा। और इंसुलेशन कॉस्ट भी आपका सबसे ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि आप नॉर्मली जब लो वोल्टेज पर भेजते हैं तो उस हिसाब से आपको इंसुलेशन इस्तेमाल होता है। जैसे स्ट्रिंग इंसुलेशन अपन लोग इस्तेमाल करते हैं तो उनका कॉस्ट कम होता है जब आप कम स्ट्रिंग इस्तेमाल करोगे, लेकिन आप जैसे हायर वोल्टेज इस्तेमाल करेंगे तो आपकी स्ट्रिंग भी काफ़ी ज़्यादा हाई होंगी, तो इस वजह से इनका इंसुलेशन का भी कॉस्ट यहाँ पर बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम जाएँ, the ratio of total number of lumens reaching the working plane to the total number of lumens emitting from the surface is known as. यानी जो सोर्स है उससे जब यहाँ पर आपकी लाइट एमिट होती है तो उनका कहना है कि यहाँ पर जो टोटल नंबर ऑफ ल्यूमेंस है वो इस वर्क प्लेस पर कितना पहुँच रहा है और उसका रेशियो आपका जितना आपने यहाँ से ल्यूमेंस यहाँ पर भेजा है इस सोर्स के द्वारा, इसका रेशियो को हम बोलते हैं coefficient of utilization. Coefficient of utilization ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है और इसमें इससे रिलेटेड और भी बहुत सारे कोफिशिएंट होते हैं, जैसे कि रेडिएंट एफिशिएंसी एक जो हमारा इसमें काफ़ी बार पूछा जाता है ल्यूमेंस में, लाइट वाले चैप्टर में। यहाँ पर आप रेडिएंट एफिशिएंसी का जो फॉर्मूला होता है वो energy radiated in the form of light, in the form of light divided by total energy radiated by body. Body से कितनी एनर्जी भेजी है और energy radiated in the form of light का जो रेशियो होता है वो होता है radiant efficiency. Coefficient of utilization में देख लिया। एक और होता है यहाँ पर मेंटेनेंस फैक्टर जो होता है, इसके भी कई बार क्वेश्चन आता है। मेंटेनेंस फैक्टर सबसे पहले तो इसको हम थोड़ा सा ध्यान में रखें कि ये हमेशा लेस देन वन होता है और ये डिप्रिसिएशन फैक्टर का जस्ट अपोजिट होता है। यानी डिप्रिसिएशन फैक्टर और मेंटेनेंस फैक्टर को जब हम देखेंगे तो depreciation factor is inversely proportional to the maintenance factor और डिप्रिसिएशन फैक्टर जो होता है वो हमेशा ग्रेटर देन वन होता है। ये कई ऑब्जेक्टिव हैं जो डायरेक्ट पूछे जाते हैं। मेंटेनेंस फैक्टर हमेशा लेस देन वन होगा, डिप्रिसिएशन फैक्टर जो होगा वो ग्रेटर देन वन होगा। और, और यहाँ पर जो मेंटेनेंस फैक्टर की हम डेफिनेशन देख रहे थे तो illumination under normal working condition और illumination when the everything is clean. जैसे कि इस सोर्स के थ्रू आपने ये ल्यूमेंस टोटल यहाँ से जितना जा रहा है तो इल्यूमिनेशन यहाँ पर अलग होगा। मान लीजिए आपका सोर्स यहाँ पर गंदा है, जिसकी सफाई नहीं हुई है, उसकी वजह से ल्यूमेंस यहाँ पर कम भी जा सकता है। तो इसका जो रेशियो होता है उसी को ही हम मेंटेनेंस फैक्टर बोलते हैं। यानी जब आपकी नॉर्मल वर्किंग कंडीशन में आपका ल्यूमेंस और जब आपकी सरफेस जो है वो क्लीन है, उस कंडीशन में टोटल ल्यूमेंस जितना होगा उसका रेशियो जो होता है वो मेंटेनेंस फैक्टर होता है। ये हमेशा लेस देन वन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ईएमटी से रिलेटेड है। थोड़ा सा मैग्नेटिक फील्ड का यदि आपको आइडिया होगा तो आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है। वैसे ये इस टाइप के क्वेश्चन आईएएस में कई बार आ चुके हैं और वहाँ से भी आप इनको प्रैक्टिस कर सकते हैं। सबसे अच्छा होगा कि आप मेडिजी के जो दो वॉल्यूम आते हैं आईएएस के, पहले आते थे शायद, अभी का मुझे मालूम नहीं है, उन दोनों वॉल्यूम को आप लेके और उनके जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं उनको आप सॉल्व करने की आदत डालें। एक एक क्वेश्चन से आपको बहुत सारे कंसेप्ट वहाँ पर क्लियर होंगे। आपको एक करंट कैरिंग स्ट्रेट वायर दिया हुआ है जिससे कि 10 एम्पियर का यहाँ पर करंट फ्लो हो रहा है। Now the wire is wound to form a loop. अब हमने इस स्ट्रेट वायर को हमने एक लूप यहाँ पर बना दिया। लूप बनाने के कारण इसमें करंट हमारा उतना ही फ्लो हो रहा है। What would be the diameter of the loop such that the force produced at its center will be the same as the force produced by the straight conductor at a distance of 0.1 meter? यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि ये जो हमारा कंडक्टर था जिसमें कि 10 एम्पियर हमारा करंट फ्लो हो रहा है, उससे 0.1 मीटर डिस्टेंस पर हमारा जो फोर्स होगा, फोर्स इसमें आप देख सकते हैं कि मैग्नेटिक जब आपका करंट इस तरीके से है तब आप यहाँ पर आपका राइट हैंड रूल लगाएंगे और उसके अकॉर्डिंग आप मैग्नेटिक फील्ड देखेंगे इस पोर्शन पर, तो आपको अंदर की तरफ यहाँ पर फोर्स दिखाई पड़ेगा, है ना। तो ये हम इसकी फोर्स की डायरेक्शन इस तरीके से रिप्रेजेंट यहाँ पर कर सकते हैं। दूसरा, जब हम यहाँ पर देखेंगे सर्कुलर, जब इसमें लूप बना दिया हमने, तब इसके सेंटर पर इसका डायमीटर हम डी मान लेते हैं और रेडियस are मान लेते हैं। इस सेंटर पर जब यहाँ पर फोर्स देखेंगे आपको तो वो भी अंदर की तरफ ही होगा। आपसे पूछा है कि यदि ये दोनों फोर्स बराबर हैं तो इस लूप्स का, इस लूप का जो रेडियस है, सॉरी डायमीटर हमसे पूछा है, तो इसका जो डायमीटर है वो डी कितना होगा, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा है। तो चलिए सबसे पहले इसके लिए आपको नॉलेज होना चाहिए इनके मैग्नेटिक फील्ड के जो फॉर्मूला होते हैं। यहाँ पर जो स्ट्रेट लाइन के लिए जो फॉर्मूला होता है वो बी इक्वल टू होता है mu naught I by two pi R, और यहाँ इसके लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है mu naught I divided by two R. अब चूंकि हमसे बोला है कि बी इक्वल टू आपको पता होगा म्यू नॉट एच, इस तरीके से भी हम लिख सकते हैं। आपसे पूछा बोला है कि मैग्नेटिक जो फोर्स है ये इक्वल है, यानी आपका एच इक्वल है, तो यहाँ से आप एच को एब्स्ट्रैक्ट कर सकते हैं, B equal to mu naught H. H आपको यदि आप देखेंगे तो ये आपका इतना पोर्शन आपका हो जाएगा, यानी आई बाय टू are आपका एच हो गया। यहाँ पर इस वाले केस में आप एच देखेंगे तो ये हो जाएगा I divided by two pi R. Current दोनों में इक्वल है, रेडियस ये जो आपकी डिस्टेंस यहाँ पर बोली है टू पाई are के लिए, ये ये कितना है आपका पॉइंट वन यहाँ पर। अब यहाँ से आपका क्वेश्चन बिल्कुल आसान हो गया। आपकी रेडियस या टू are जिसे हम डायमीटर ही डायरेक्ट बोल सकते हैं, तो ये आपका कितना हो जाएगा, यहाँ से निकल कर आएगा पॉइंट सिक्स थ्री मीटर। तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, इससे काफ़ी आपके कंसेप्ट भी क्लियर हुए होंगे। तो ऐसे क्वेश्चन के भी आपको सॉल्व करने की आदत डालें। थ्योरेटिकल क्वेश्चन तो आते ही रहेंगे, उसके साथ साथ थोड़ा सा न्यूमेरिकल पोर्शन भी आपको स्ट्रॉन्ग रखना पड़ेगा। आज के लिए इतना ही। आज का ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, जिससे कि आपका प्यार मुझे और मिलता रहे इसमें।